निकी तंबोली इस वक्त केप टाउन में है, खतरों के खिलाड़ी की शूटिंग के लिए वो वहां पर गई हुई है, लेकिन वहां से भी जैसी उनकी पिक्चर्स आ रही है उससे सोशल मीडिया पर Public काफी नाराज है। ऐसे में आज एक बार फिर से निकी तंबोली की एक वीडियो आई है जिसको देख लोग नाराज हो गए हैं। इस वीडियो में निकी तंबोली एक Shack पे लेटी हुई नजर आ रही है, वो बिकिनी में है और इधर varun सूद जो कि उनके को कंटेस्टेंट है वो उस Shack को ऊपर नीचे करके एक्सरसाइज करने की कोशिश कर रहे हैं और आसपास सभी कंटेस्टेंट्स जो है वो हंस रहे हैं और निकी भी मज़े से हंस रही है। ऐसे में सोशल मीडिया पर लोगों ने निकी तंबोली को स्लैम किया है और वहाँ पर केप टाउन में जाकर जो हरकतें ये कंटेस्टेंट्स कर रहे हैं इस पर भी लोगों ने अपनी राय दी है। एक यूजर ने कहा, इंडियन Public ही अब्रॉड में बीचेस पर जाकर ये हरकतें करती है। एक और यूजर ने कहा कि यहाँ इंडिया में महामारी चल रही है और इन्हें वेकेशन की सूची है। वहीं दूसरे यूजर ने कहा, ये क्या बेहुदा हरकत है, शर्म नहीं आती तुम लोगों को। वहीं दूसरे यूजर ने कहा कि ये खतरों के खिलाड़ी का शूट नहीं बल्कि स्प्लिट्स विला का शूट जैसा लग रहा है। सही भी है क्योंकि खतरों के खिलाड़ी शो स्टंट्स के लिए जाना जाता है, लेकिन ये जो सब दिखाया जा रहा है ये स्टंट्स कम और सिर्फ और सिर्फ मजे ज्यादा दिख रहे हैं। किसी ने कहा कि ये सभी इडियट है तो किसी ने कहा सभी ओवर एक्टिंग कर रहे हैं, ये लोग क्यों वहां पर जाकर ये सारा ड्रामा कर रहे हैं। वहीं दूसरे यूजर ने कहा कि लोग आखिर इस तरह के लोगों को फॉलो भी क्यों करते हैं। तो लोग नाखुश हैं इन लोगों की हरकतों से। केप टाउन में जाकर जो शो की ये शूटिंग करने गए हैं उसके अलावा अपने इंस्टा गेम को अप रखने के लिए, सोशल मीडिया पर छाए रहने के लिए केप टाउन से कई इस तरह की वीडियोस आ रही है जिसको लेकर इन कंटेस्टेंट्स को ट्रोल किया जा रहा है, स्पेशली निकी तंबोली, क्योंकि जब वो गई थी तो एक ही दिन पहले उनके भाई की डेथ हुई थी और एयरपोर्ट पर भी जाते वक्त उन्होंने कैमरा से नज़रें नहीं मिलाई, ना हाई बाय किया, कुछ बोली भी नहीं। वो लग रहा था कि दुख में है, लेकिन वहाँ जाते ही उनका एक अलग अवतार नजर आया जिस कारण लोगों ने उन्हें काफ़ी स्लैम किया।